जो radio आप आज देखेंगे उसके बारे में मुझे बताया था एक बहुत ही खास शख्स ने, जिनका नाम है लोन रेंजर। एक बहुत ही कमाल के इंसान हैं और हमेशा मुझे कमाल के आइडियाज देते हैं, इसीलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया लोन रेंजर। यह है NOIZZY BOX XXL। देखने में जितना ये खूबसूरत है उतनी ही कमाल की इसकी परफॉर्मेंस भी है। इसमें चार बैंड्स हैं, FM, AM और दो शॉर्ट वेव। बैंड्स चेंज करने के लिए यहाँ पर यह बटन दिया गया है और इसे ऑन ऑफ करने के लिए और यूएसबी, ऑक्स और ब्लूटूथ के लिए यहाँ पर अलग बटन है। और मुझे पूरा विश्वास है कि आपको बैकग्राउंड में पड़ोसियों की पागल बकरी की आवाज़ भी आई होगी। यह है इसका वॉल्यूम डायल, बहुत ही ज़्यादा चमकीला और शानदार। और ट्यूनिंग के लिए अलग डायल है। और यह है इसका ट्यूनिंग स्केल, एकदम क्लासिक। और आज मौसम बहुत ही ज़्यादा ख़राब है और इस तरह का मौसम तभी होता है जब कोई एग्ज़ाम में फेल होकर मार खा रहा होता है, लेकिन हमें एग्ज़ाम से कोई भी मतलब नहीं है। ये radio बना है लकड़ी से और फिनिशिंग कमाल की है, बिल्कुल ऐसी जैसे किसी माँ ने अपने बच्चे को स्कूल के लिए तैयार किया हो। अच्छे से कंघी किए हुए बाल और धुली हुई चमकदार यूनिफॉर्म और गुड लक के लिए खींचे हुए गाल, एकदम एक नई नवेली गाड़ी की तरह बच्चों को चमकाया जाता है। लेकिन शाम तक बच्चों की और उनकी यूनिफॉर्म की हालत इतनी ज़्यादा खराब होती है कि वो देखने में एकदम एक ट्रैक्टर और सरकारी रोलर जैसी लगती है। सफ़ेद शर्ट इतनी ज़्यादा गंदी हो चुकी होती है कि कोई भी सरकारी आदमी उसे देखकर उस पर पोस्टर चिपका दे। और बाल कुछ इस तरह से आड़े तिरछे खड़े हुए होते हैं जैसे मानो वो ढेर सारे भटके हुए टूरिस्ट्स को रास्ता दिखा रहे हों, यहां जाओ वहां जाओ। लेकिन इस radio के साथ ये प्रॉब्लम नहीं है, ये आपके साथ ही रहेगा। और इसमें आप यूएसबी और एसडी कार्ड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और यूएसबी और एसडी कार्ड मोड के लिए यहाँ पर अलग से बटन दिए गए हैं, प्ले और पॉज, प्रीवियस, नेक्स्ट। और इक्वलाइजर के लिए यहाँ पर बटन दिया गया है, लेकिन इक्वलाइजर को आप खुद कस्टमाइज नहीं कर सकते। इसमें दो तीन प्रीसेट्स हैं, उन्हीं से आपको संतुष्ट रहना पड़ेगा। और इसमें ऑक्स भी है, जो कि बहुत अच्छी बात है क्योंकि ये फीचर आजकल की मॉडर्न चीज़ों से गायब होता जा रहा है। इसके अलावा इसमें ईयरफोन्स और हेडफोन्स का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। और इसके चार ऊर्जा स्रोत हैं, चार तरह से इसे पावर मिलती है। सबसे पहला है एसी और दूसरा है डीसी। एसी डीसी को अगर आप इकट्ठा जोड़ दें तो एक बहुत ही पुराना बैंड ये है जिसका नाम है AC DC. Back in black आपने सुना होगा। इसके अलावा इसे पावर मिलती है इसकी इंटरनल बैटरी से जो रिचार्जेबल है, और साथ ही में इसे पावर मिलती है छः डी बैटरी से, जो कि बहुत ही ज़्यादा महंगा आपको पड़ेगा। और एसी केबल आपको इसके साथ मुफ्त में मिलेगी। आप इस केबल को इसके डी बैटरी कंपार्टमेंट में रख सकते हैं।
और जब आप इसे ब्लूटूथ के ज़रिए अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे तो इसमें यह नीली लाइट जलेगी जो कि ये दर्शाती है कि ब्लूटूथ के प्रति इसके मन में कितना ज़्यादा प्यार है। लेकिन जब ये नाराज़ होती है तो ये लाल भी हो जाती है। और इसमें टेलीस्कोपिक एंटेना है जिसे आप ऊपर नीचे दाएँ बाएँ आगे पीछे जिस चाहें उस दिशा में घुमा सकते हैं। और अब देख लीजिए इसका साउंड और रिसेप्शन।
और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से अंगदान के लिए आगे आने का आग्रह किया। श्री मोदी ने कहा कि देश में अंगदान के लिए सरकार एक समान नीति पर कार्य कर रही है।
बسیاری خانه ها از امی گاز سبیل مانده مردم بیچاره جان خود از دست داده. چرا که یا انفجار کرده.
Maybe in the near future, glaciers will become memories of the past.
以史为鉴，可以知兴替嘛。
There's a saying in China, taking history as a bright mirror, we are aware of the rise and fall.
那 我们其实也是在研究气候变 化中，然后可 以预测。
तो पहले आपने सुना FM और उसके बाद आपने सुना शॉर्ट वेव और ये मेरी कलेक्शन का पहला radio है जिसके शॉर्ट वेव ने मुझे बिल्कुल भी निराश नहीं किया। हालाँकि जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर रिसेप्शन बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, लेकिन इसका शॉर्ट वेव फिर भी काफ़ी अच्छा चला। और इसके साथ आपको इस तरह की ये चीज़ें भी मिलेंगी जिनको आपको अपने radio के कोनों पर लगाना है ताकि आपके radio के कोने घरेलू हिंसा का शिकार ना हो। लेकिन ज़्यादा अच्छा होता अगर इसके साथ एक लोहे का ट्रंक मिलता, उसमें यह radio थोड़ा ज़्यादा सेफ़ रहता। और इसके साथ आपको ये रिमोट भी मुफ़्त में मिलेगा जो आपको यूएसबी मोड और एसडी कार्ड मोड में बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। लेकिन मैं जानता हूँ कि आप इतने ज़्यादा आलसी नहीं हैं कि आपको एक रिमोट की ज़रूरत पड़े। और रिमोट इस्तेमाल करने से पहले आपको एक बात का ध्यान देना होगा कि इसमें यह प्लास्टिक का टुकड़ा लगा हुआ है, जिसे आपको इस्तेमाल करने से पहले बाहर निकालना होगा, तभी ये रिमोट काम करेगा। और इसमें दो दमदार स्पीकर्स हैं, साउंड बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, बिल्कुल एक छोटे से बूम बॉक्स की तरह। और अगर आपको ये खरीदना है, अगर आपको खरीदना है तो ये अवेलेबल है फ्लिपकार्ट और अमेजॉन पर, और इसकी कीमत है तीन हज़ार छह सौ निन्यानवे रुपए। और अगर कुछ दिनों में इसकी कीमत बढ़ जाती है तो इसके पीछे मेरा कोई हाथ नहीं है। आप शॉपिंग वेबसाइट की कस्टमर सर्विस को संपर्क कर सकते हैं या तो फिर आप सेलर को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर इसकी कीमत घटती है तो ये आपके अच्छे कर्म है, आपकी अच्छी किस्मत है। और अगर आप इसे किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। या तो अपने लिए खरीदें और इसकी लंबी उम्र के लिए इसे किसी ऐसे कमरे में बंद करें जहाँ की चाबी सिर्फ़ आपके पास ही है। अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।